आज दिल्ली में Telangana Congress के सभी नेताओं के साथ ऑल इंडिया Congress कमेटी के अध्यक्ष खड़गे जी, Congress के नेता राहुल जी गांधी और वेणुगोपाल जी, इन्होंने सभी Telangana के नेताओं के साथ चुनाव के लिए किस तरीके से आगे जाना चाहिए, किस मुद्दे को आगे ले जाना चाहिए, इसके लिए सभी नेताओं के साथ डिस्कस किया। वन टू वन सभी की जो भी सजेशन थे वो सभी सजेशन उन्होंने सभी के बहुत सारा वक्त देकर सुने हैं और उसी के आधार पे हम चुनाव जो प्रोग्राम है, जो आगे ले जाने की बात है, जो इश्यूज है, Telangana की जो स्थिति है, उसके ऊपर फोकस करने के लिए उनके सजेशन हमें मिले हैं। सबसे पहले उन्होंने कहा कि Telangana की सरकार के खिलाफ जो जनता में नाराजी है, जो वायदे Telangana सरकार ने चुनाव के वक्त किए थे, कोई वायदा उन्होंने नहीं निभाया है। लगातार सरकार बनने के बाद खुद के फैमिली के लिए, खुद के लिए जो Telangana की जनता का पैसा है वो पूरी तरह लुटाया जा रहा है। अपने पार्टी का, अपने खुद का, अपने फैमिली के लिए। तो Telangana की जनता नाराज है। जो हमारी सोच है, सोनिया जी गांधी ने Telangana उस वक्त जनता की आवाज़ सुनकर Telangana को अलग राज्य का दर्जा दिया। उस वक्त सोनिया जी का जो मकसद था वो Telangana की जनता जहां पर बहुत बड़े तादाद पे एसटी, एससी, ओबीसी, माइनॉरिटी बहुत बड़ा तबका गरीबी से जूझ रहा है, उनको मदद करने के लिए Telangana अलग बनाया था। लेकिन आज Telangana की स्थिति 10 साल के बाद कुछ उसमें परिवर्तन तो आया नहीं, लेकिन लगातार केसीआर जी की तरफ से, बीआरएस की तरफ से Telangana की लूट हो रही है और जनता ये चाहती है कि वहाँ का बदलाव हो। और इसीलिए सभी नेताओं ने एक साथ होकर, सभी कार्यकर्ताओं ने एक साथ होकर जनता के पास जाना चाहिए, घर घर जाना चाहिए। और जो भी हम जनता के लिए हमारी गवर्नमेंट आने के बाद करने वाले हैं, उसके बारे में सबसे पहले घर घर तक पहुंचाने की जिम्मेदारी Telangana Congress की है। उसी के लिए आप सिस्टम बनाइए। बड़े तेजी के साथ हमें आगे जाना है। जो अभी परिस्थितियां बदली है, जिसके कारण पूरी तरह Telangana की जनता Congress में विश्वास करके Congress की ओर देख रही है कि Congress इस Telangana के लिए, Telangana की जनता के लिए अच्छी उन्नति की राह लेके आएंगी। Telangana का विकास होगा, हर समाज को, जो दबके हुए समाज का विकास होगा, ये उम्मीद Telangana में जगी है। आज जिस तरीके से केसीआर, बीआरएस पूरे महाराष्ट्र में, हर स्टेट में, Telangana में बीजेपी के साथ जुड़ रही है। महाराष्ट्र में भी जहां जहां पे Congress Party मजबूत है, वहां वहां पर बीजेपी को मदद पहुंचे, इसलिए वहां पे कोशिश हो रही है। पूरे के देश में हम देखते हैं कि जहां जहां पर भी Congress को नुस-, नुकसान पहुंचा सकते हैं, बीजेपी को मदद हो सकती है, उस तरीके के प्रोग्राम उन्होंने हाथ में लिए हुए हैं। तो हम समझते हैं कि वहां पे हमारे किसान भाई हैं, जिनके लिए पूरी ताकत के साथ उन तक संदेश Congress का पहुंचाना है। वो जिम्मेदारी महिलाओं के लिए, युवाओं के लिए, ओबीसी के लिए, ओबीसी में के हर कम्युनिटी के लिए, माइनॉरिटी के लिए, सभी के लिए एक प्रोग्राम हम बनाने के लिए उन्होंने कहा, स्पष्ट रूप से कहा है कि पहले इस ऊपर फोकस करो। आप जो भी गरीब तबका है उनके ऊपर फोकस करो, उनको किस तरीके से आगे मदद होंगी अपनी गवर्नमेंट आने के बाद, उस तरीके से हमने एक साथ होकर उस तरीके का प्रोग्राम हमें बनाना है। तो ये स्पष्ट रूप से उन्होंने कहा कि सभी नेता एक साथ होकर Telangana में काम करें, सभी कार्यकर्ता काम करें, सभी को इस चुनाव के लिए एक साथ होकर मजबूती के साथ बीआरएस को वहां पे हमें हराना है। और आज के तारीख में बीआरएस के खिलाफ Telangana की जनता है, इसलिए हंड्रेड परसेंट वहां पे Congress की सरकार आएंगी, ये मैं यहाँ पे विश्वास देता हूं कि Telangana की जनता चाहती है। इसलिए राहुल जी ने स्पष्ट तरीके से कहा, सब अभी चुनाव के लिए तैयार हो जाइए, आपसी जो कुछ मतभेद होंगे वो छोड़ दीजिए, सब एक Congress का अपना घर है, एकजुट होकर ताकत के साथ हमको मुकाबला करना है। ये संदेश राहुल जी गांधी ने सभी नेताओं को सबसे बातचीत करने के बाद, सबका सुनने के बाद उन्होंने स्पष्ट रूप से ये कहा है।